नमस्ते प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे हैं और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। तो आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी Class 2 की मैथ्स की वर्कशीट नंबर 132, ये आपकी Recapitulation वर्कशीट है, यानी कि ये वाला टॉपिक हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और आज हम इसे कुछ नए तरीके से डिस्कस करेंगे। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका section A B C D लिखेंगे, आपकी आ, आज की डेट लिखेंगे जो कि है फोर्टीन्थ दिसंबर 2021, अपना नाम लिखेंगे और अपनी टीचर का नाम लिखेंगे और उसके बाद ये वर्कशीट शुरू कर देंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। सबसे पहले हम करेंगे चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं तीन गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो ये देखिए दोनों चित्र लगभग एक जैसे दिख रहे हैं, पर इसमें कुछ गलतियां हो गई हैं। अब वो क्या गलतियां हो गई हैं वो देखते हैं। चलिए, सबसे पहली गलती है ये पानी की बूंद, ठीक है, पानी की बूंद अलग है, बूंद अलग है ना। दूसरा है ये देखिए ये क्वेश्चन मार्क, ये प्रश्न सूचक चिन्ह इधर इस तरफ है, इधर इस तरफ है, ये अलग है, ये निशान अलग है, आप निशान लिख सकते हैं, जस्ट वेट, निशान अलग है, ठीक है। आ, उसके बाद आप क्या लिख सकते हैं और क्या इसमें चेंज है, इसकी ड्रेस देखिए, इसकी ड्रेस में यहाँ तक पूरा जुड़ा हुआ है, यहाँ पर जुड़ा हुआ नहीं है, तो ये अलग है, कपड़े अलग हैं। हम्म, इसके अलावा यहाँ पर देखिए ये जो धुआं निकल रहा है ये भी अलग है, धुआं अलग है। आप और भी लिख सकते हैं जो भी आपको दिखाई दें, ठीक है। इस तरीके से आप इस चित्र में से कुछ भी जो आपको कमियां दिखाई दे रही हैं वो आप साझा कर सकते हैं। अब आगे करते हैं गांव का जीवन। देखें इसमें क्या करना है हमें। एक बार परी अपने माता-पिता के साथ अपने गांव गई थी। उसे गांव का जीवन बहुत अच्छा लगा। उसने अपने पापा के फ़ोन से कुछ फ़ोटो खींची। इन फ़ोटो को ध्यान से देखिए और सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। चलिए निशान लगाते हैं। पहला है, जब उसकी चाची जी मिट्टी के चूल्हे पर रोटियां बना रही थी तब उसने उनकी फ़ोटो खींची। ये देखिए फ़ोटो खींची हुई ना इधर। अब क्वेश्चन क्या है, चाची जी ने सोलह रोटियां बनाई। परी और उसके पिताजी को रोटियां इतनी स्वादिष्ट लगीं कि उन्होंने सात रोटियां खा ली। उनके बाद, उनके खाने के बाद कितनी रोटियां बची होंगी। अब देखिए उन्होंने कितनी रोटियां बनाई थी, उन्होंने बनाई थी सोलह रोटियां। सोलह रोटियों में से सात रोटियां खा ली, यानी कि माइनस सेवन। अब हमारे पास कितनी रोटियां बचनी चाहिए, ठीक है। अब हम या तो आप इसे अपनी उंगलियों पर गिनकर कर सकते हैं, है ना, जैसे हमने पिछली वर्कशीट में किया पीछे जाकर, या फिर हम डंडे खींचकर भी कर सकते हैं। चलिए मैं आपको डंडे खींचकर ही करना सिखा देती हूँ। पहले एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, सॉरी सोलह थी ना? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और एक सोलह। सोलह रोटियाँ बनाई, उसमें से सात रोटियाँ खा ली गई। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात रोटियाँ खा ली। तो कितनी रोटियाँ बची? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. यानी कितनी रोटियाँ बची? नौ रोटियाँ बची। ठीक है? वह अपने चाचा जी के साथ खेत में गई और वहाँ बेरी की, बेर, बेरी की झाड़ी से कुछ बेर तोड़ कर लाई। बेर तोड़े। अब वह अट्ठाईस बेर बेर तोड़ कर लाई। उसमें से तेरह बेर उसने अपने भाई को दे दिए और बाकी बेर परी ने खा लिए। परी ने कितने बेर खाए? अब इसमें हम ये डंडे से नहीं कर सकते तो हम इसे कैसे करेंगे? ऐसे लिख कर करेंगे। माइनस थर्टीन। तो आठ में से तीन गई, आठ डंडे खींच लीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, उसमें से तीन घटा देते हैं। एक, दो, तीन, बचे कितने? One, two, three, four, five. पाँच बचे। अब यहाँ पर हमारे पास दो डंडे हैं, दो में से एक डंडा काटेंगे तो एक बचा। तो परी है, परी ने कितने बेर खाए? क्योंकि जब तेरह बेर उसने अपने भाई को दे दिए तो उसके पास बचे थे पंद्रह बेर, तो उसने टोटल पंद्रह बेर खाए। ठीक है, अब आगे देखें क्या है। उसके आ, उसने आंगन में फूलों के कुछ पौधे देखे जिन पर सुंदर सुंदर फूल लगे थे, जैसे कि यहाँ लगे हुए। एक पौधे पर तेईस फूल लगे हुए थे, उन्होंने नौ फूल पूजा के लिए तोड़ लिए। अब पौधे पर कितने फूल लगे होंगे? अब देख लीजिए, तेईस फूल लगे थे, उसमें से उसने नौ फूल तोड़ लिए, यानी कि नौ फूल कम कर दिए, घटा दिए उसमें से। तो अब कैसे होंगे? अब ये इससे दे देगा दस, ये बन जाएंगे तेरह, क्योंकि ये क्या है, टेंस का प्लेस है। टेंस के प्लेस पर कितने होते हैं? दस होते हैं। तो जब ये इसको दे देगा, यानी कि इसका ट्वेंटी थे, ट्वेंटी में से उसने टेन दे दिए, तो ये तो बच गया टेन, यानी कि यहाँ पर वन, और थर्टीन में से नाइन माइनस कर देंगे तो कितने बचेंगे? हम्म, ये बचेंगे हमारे पास फोर। It means one यहाँ से आ जाएगा, तो फोर्टीन फूल अब बचे। कितने फूल बचे गिन लेते हैं, चलिए, नौ के दस, ग्यारह, बारह और तेरह। ठीक है, फिंगर्स पे काउंट करें तो उसके पास कितने फूल बचे हैं? उस पर पेड़ पर अब कितने फूल बचे हैं? फोर्टीन, यानी चौदह फूल बचे। तो पेरेंट्स आपके लिए सजेशन है कि अगर आपका गांव है तो बच्चों को कभी गांव घुमाने लेकर जाइए कोरोना ख़त्म होने के बाद, और उन्हें गांव का कैसा जीवन है, कैसा रहन सहन है, उसके बारे में बताइए। तो उम्मीद है आपके लिए ये वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।